हेलो गाईज आपको स्वागत मेरी एक और नई वीडियो में तो आज हम करेंगे एसिटिक फोटो एटिंग कुछ इस परकार की आप देख सकते हैं स्क्रीन पे तो आपको भी सीख रहा है तो वीडियो में आच तक जरूर बने रहा है ना आपको सिंपली टूल्स पर क्लिक कर देना है और मैक्सिमम रिसाइज में डालके आपको रिसाइज कर देना है इसके बाद आपको सिंपली एड़ फोटो में चले जाना है और सिंपली आपको यह वाली PNG मिल जाएगी simply इसको ले लेना है और कुछ size को बढ़ा कर लेना है और कुछ इस परकार आपको यहां लगा देना इसको लगाने के बाद इसकी opacity को आपको कम कर लेना कुछ 35% के करीब and इसके blend option पर जाएगे इसको कर देना आपको multiply में आपको erase पर क्लिक करना है और simply आपको इसको erase करना है जो आपके सूज पर आ रखा है तो मैं इसको erase कर लेता हूँ simply guys आप देख सकते हो गया right पर क्लिक कर देना है अगेन आपको add photo पर क्लिक कर देना है और simply आपको यह wings की png मिल जाएगी इसको ले लेना है और कुछ इस परकार आपको यहां लगा देना है लगाने बाद आपको erase पर क्लिक करना है hardness को 100 करके erase कर देना है और simply आपको background में brush को चला देना है तो इसको मैं simply fill कर लेता हूँ और आपको simply right पर क्लिक कर देना है इसके बाद आपको second अपनी wings को लेना है इसको भी erase कर लेना है पहले और simply इसको भी background में आपको बरस को fill कर देना है इतना होने के बाद simply आपको right पर click कर देना है again आपको add photo में चले जाना है आपको ये वाली png मिल जाएगी simply इसको लेना है crop वाले option पर जाएगे इसे simply आपको crop कर लेना है और कुछ इस परकार आपको अपने eyes के उपर इसको लगा देना है होने के बाद आपको simply add photo में जाना है आपको ये devil की png मिल जाएगी इसको लेना है simply अपने head के उपर आपको लगा लेना है और simply आपको right पर click कर देना है again आपको add photo पर click कर देना है Simply आपको ये वाली PNG मिल जाएगी इसको ले लेना है और कुछ इस परकार आपको यहाँ पर इसको लगा देना है To Copy आइकोन पर क्लिक करके डूबलिगेट ले लेके Simply इसको थर्ड वाले उप्सिन से फिलिप कर लेना है और Simply आपको यहाँ लगा देना है इसके बाद आपको Again Add Photo में चले जाना राइट कर देना है और राइट करने के बाद अगेन Add Photo में जाके आपको ये वाली PNG मिल जाएगी दोनों को Add कर लेना है और कुछ इस परकार एक को यहाँ पर लगा देना है और जो Text वाली PNG है कुछ इस परकार यहाँ पर आपको लगा देना है इसके बाद आपको Again Add Photo में चले जाना है ये वाली आपको दोनों PNG ले लेनी है और Simply कुछ इस परकार आपको एक को यहाँ लगा देना है और Second वाले को इसके उपर यहाँ इस परकार आपको लगा के Right पर किलिक कर देना है इसके बाद आप देख सकता Before and After देख सकते है कैसा है इसके बाद आपको Simply Effect वाले Option में जाना है बलर पे जाना है, Focal Zoom पे जाके Simply इसको Focus Zoom कर लेना है कुछ इस परकार और बलर को 5% करके Right पे किलिक कर देना है इसके बाद आपको Effect में जाना है, FX पे जाना है और Simply आपको यह वाला Effect मिल जाएगा, मैं आपको दिखा देता हूँ Simply आपको यह वाला Effect ले लेना है, और Right पे किलिक कर देना है इसके बाद आगे हैं आपको टूल्स पर जाना है अबजेक्श्ट पर क्लिक करकर थोड़ी सी ब्रैटिनस थोड़ा सा कॉंट्रास बढ़ा लेना है और सैचुरेशन आपकी मर्जी आपको बढ़ाना नहीं बढ़ाना है उसके बाद हाई लाइट को थोड़ा सा बढ़ा लेंगे और सैडो को भी थोड़ा सा बढ़ा लेंगे तो इसके बाद आपको सिंपली राइट पर क्लिक कर देना है तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना है